आज हम क्लास सिक्स का chapter number one knowing our numbers करेंगे। इस वीडियो में हम इसका Introduction समझेंगे, बेसिक्स देखेंगे इस चैप्टर के, जो भी जितने भी क्वेश्चंस हैं उससे रिलेटेड जो भी बेसिक्स है वो हम इसमें समझेंगे। तो सबसे पहले हम ये समझेंगे इंडियन और इंटरनेशनल सिस्टम, जो कि चैप्टर वन से रिलेटेड है। इंडियन सिस्टम, उसके बाद हम समझेंगे इंटरनेशनल सिस्टम। तो हम कोई भी एक डिजिट ले, यहाँ पे एक नंबर ले लेते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने एक नंबर ले लिया, तो इसको हम इंडियन सिस्टम में कैसे रीड आउट करते हैं, कैसे नंबर नेम में लिखते हैं और इसमें कैसे कोमा पुट करते हैं, पहले हम ये देखेंगे। तो इंडियन सिस्टम में जो पहली तीन जो डिजिट होती हैं, जो भी आपके पास नंबर है उसकी जो पहली तीन डिजिट है आप उसको यूनिट पीरियड में काउंट करेंगे, यूनिट पीरियड, या फिर आप उसको वंस भी लिख सकते हैं सिर्फ। तो हम यहाँ पे इसको यूनिट पीरियड लिखते हैं। पहली थ्री डिजिट यूनिट पीरियड, उसके बाद की जो दो डिजिट होंगी वो हमारी होती हैं थाउजेंड पीरियड, ठीक है। उसके बाद की जो दो डिजिट होती हैं वो हमारी होती है लाख पीरियड। उसके बाद जो भी डिजिट इसके बाद एक है या दो है वो हमारी आती है करोड़ में, यानी कि करोड़ पीरियड, ठीक है। इस टाइप से जो है हम इसको रीड करेंगे। अब जो हमारा यूनिट पीरियड है इसमें तीन आते हैं हमारे, क्या, वंस, टेंस और हंड्रेड। ये हमारे यूनिट पीरियड में आते हैं, वंस, टेंस और हंड्रेड। अब हमें ये पता चल गया कि इनकी क्या क्या प्लेस वैल्यू है। ये हमारा यूनिट पीरियड है, ये थाउजेंड पीरियड है, ये लाख पीरियड है, ये करोड़ है। अब इसको अगर हमने नंबर नेम में लिखना है तो किस तरीके से लिखेंगे, क्योंकि ये चीज़ हमें क्लियर हो गई। फोर किस प्लेस पे है हमारा, करोड़ की प्लेस पे, तो इट मीन्स फोर करोड़ होगा। अब सिक्सटी फाइव हमारा किस प्लेस पे है, लाख की प्लेस पे है, तो लाख सिक्सटी फाइव लाख होगा। फोर्टी थ्री हमारा थाउजेंड की प्लेस पे है, तो फोर्टी थ्री थाउजेंड होगा। और टू हंड्रेड फोर्टीन ये हमारा यूनिट प्लेस पे, यानी कि टू हमारा हंड्रेड की प्लेस पे है, वन टेन और फोर वंस की प्लेस, यानी कि टू हंड्रेड फोर्टीन हो जाएगा। तो अब हम इसको ईजिली लिख सकते हैं। तो जब भी हमें नंबर नेम में लिखना है तो इट हमें सबसे पहले ये समझ में आना चाहिए कि सबकी प्लेस वैल्यू क्या है। अगर हमें सबकी प्लेस वैल्यू पता होगी तो आप उसको नंबर नेम में ईजिली लिख सकते हो। अब ये जो फोर है, फोर है हमारा करोड़, यानी कि फोर करोड़। उसके बाद क्या है, सिक्सटी फाइव लाख है, तो sixty five lakh forty three क्या है, thousand, four crore sixty five lakh forty three thousand, ठीक है। उसके बाद टू हंड्रेड फोर्टीन, ये टू हंड्रेड फोर्टीन है लिखा हुआ, तो टू हंड्रेड फोर्टीन।
ठीक है? तो ये जो है, इसको हम इस तरीके से नंबर नेम में लिख सकते हैं। मीन हमें सिर्फ़ सबकी वैल्यू जो है वो पता होनी चाहिए कि कौन सा किस प्लेस पे ये तो हमने इसको लिख लिया नंबर नेम पे। अब हमें ये भी देखना है कि इंडियन सिस्टम में कोमा किस तरीके से पुट किए जाते हैं। ये सेम नंबर मैं जैसे यहाँ पे लिख लेती हूँ, four six five four three two one four. जो इंडियन सिस्टम होता है उसमें क्या होता है कि सबसे पहले थ्री, जो पहली थ्री डिजिट्स होती हैं उसके बाद एक कोमा लगता है, उसके बाद फिर टू डिजिट के बाद, फिर टू डिजिट के बाद, ऐसे ऐसे करके वो टू टू के बाद आगे कोमा लगता रहता है। लेकिन पहले थ्री डिजिट के बाद, ये इंडियन सिस्टम का मैंने आपको बताया है, पहले थ्री डिजिट के बाद फिर टू, फिर टू, फिर टू, इस टाइप से इसमें कोमा लगता है। तो ये चीज़ क्लियर हो गई कि इंडियन सिस्टम में किस तरीके से हम इसको जो है रीड करते हैं नंबर्स को, और किस तरीके से नंबर नेम में लिखते हैं और कैसे हम इसके अंदर कोमा पुट करते हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं इंटरनेशनल सिस्टम में कि इंटरनेशनल सिस्टम में हम इसको किस तरीके से करते हैं। सेम यही नंबर हम ले लेंगे ताकि हमको समझने में इजी रहे। ठीक है, यही नंबर मैंने ले लिया। अब इंटरनेशनल सिस्टम में क्या होता है, पहले तो हमने इसमें क्या किया था, पहले थ्री फिर टू फिर टू, इस तरह से डिवाइड किया था। लेकिन इंटरनेशनल सिस्टम में क्या होता है, इक्वल होता है, पहले थ्री फिर थ्री, उसके बाद फिर थ्री फिर थ्री। जैसे अभी टू रह गया तो इसको टू ही रहने देंगे, अगर थ्री नंबर्स होंगे तो थ्री, यानी कि कहने का मतलब ये है कि इंटरनेशनल सिस्टम में थ्री थ्री जो है उसमें डिवाइड किया जाता है। अब इनकी प्लेस वैल्यू क्या है, जो पहली थ्री डिजिट्स होती है ये भी हमारी, इसमें भी यूनिट पीरियड होता है। अब जो सेकंड थ्री डिजिट्स होती हैं इसके अंदर जो सेकंड थ्री डिजिट है ये है thousand period, thousand period. Indian में क्या था, जो सेकंड टू डिजिट थी वो थाउजेंड थी, लेकिन इसमें सेकंड थ्री डिजिट जो है वो थाउजेंड है। अब जो उसके बाद जो भी टू डिजिट होंगी या वन डिजिट होगी या थ्री होगी, यानी कि पहले थ्री फिर थ्री, उसके बाद कोई भी हो सकती है, वन भी डिजिट हो सकती है, टू डिजिट भी हो सकती है या इससे ज़्यादा भी हो सकती है, जो भी होगी आप उसको मिलियन पीरियड में काउंट करेंगे। अगर आप इसके एक और नंबर लगा देंगे वो भी आपका मिलियन में काउंट होगा। ठीक है, तो वो थ्री हो जाएगा, फिर उसके बाद जो होगा वो बिलियन में काउंट होगा। जैसे मान लीजिए मैं एक नंबर और लिख देती हूँ, यहाँ पे थ्री लिख देती हूँ, तो ये थ्री डिजिट जो है ये किसमें काउंट हो गई, मिलियन में। अगर मैं एक और लिख देती हूँ टू, तो वो जो है वो बिलियन में काउंट हो जाएगा। ठीक है, यानी कि इंटरनेशनल सिस्टम में क्या होता है, थ्री थ्री डिजिट्स को जो है वो डिवाइड करके उसकी प्लेस वैल्यू रखी जाती है। अब इसको हम नंबर नेम में कैसे लिखेंगे, टू बिलियन की प्लेस पे है, three hundred forty six million की प्लेस पे है, five hundred forty three thousand और टू हंड्रेड फोर्टीन यूनिट। तो हम इसको लिखेंगे भी इसी तरीके से, टू बिलियन। अब ये क्या है, अगर हम सिर्फ इन थ्री डिजिट्स को पढ़ें तो क्या है ये, three hundred forty six, two billion हो गया, थ्री हंड्रेड फोर्टी सिक्स कहाँ पर है ये? मिलियन हो गया। Three hundred forty six million और फाइव हंड्रेड फोर्टी थ्री किसकी प्लेस पे है? थाउज़ेंड। तो five hundred forty three thousand हो गया ये। और two hundred fourteen simple two hundred fourteen ठीक है? इस तरीके से हम इसको नंबर नेम में लिखेंगे। आप कोमा कैसे पुट करेंगे? इंटरनेशनल सिस्टम में हर एक थ्री डिजिट के बाद एक कोमा लगता है, जैसे पहले थ्री, फिर थ्री, फिर थ्री। ठीक है? इंटरनेशनल सिस्टम में हर थ्री डिजिट के बाद एक कोमा पुट किया जाता है। तो होपफुली आपको ये समझ में आ गया होगा इंडियन और इंटरनेशनल सिस्टम। ठीक है? अब इसका नेक्स्ट हम देखते हैं कि इसके बाद एक और बेसिक्स है जो इस चैप्टर से रिलेटेड है। तो अभी तक जो हमने किया था इंडियन इंटरनेशनल सिस्टम, वो हमारा एक्सरसाइज 1.1 से रिलेटेड है। एक्सरसाइज 1.2 से जो रिलेटेड है उसमें स्टेटमेंट स्टेटमेंट वाले यानी कि वर्ड प्रॉब्लम्स हैं उसके अंदर, तो उसके जो थोड़ा सा बेसिक्स है उसके साथ कि उसमें कुछ ऐसे क्वेश्चन है जिसमें आपको कन्वर्ट करना है, जैसे कि वन मीटर को सेंटीमीटर में या सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना, तो इसे वन मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? हंड्रेड सेंटीमीटर, ये हमें पता होना चाहिए। ठीक है, वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, वन किलोमीटर में थाउजेंड मीटर होते हैं। ठीक है, ऐसे ही वन किलोग्राम में थाउजेंड ग्राम होते हैं, वन लीटर में थाउजेंड मिलीलीटर होते हैं। ये जो चार हैं आप इसको अच्छे से याद रखिए कि वन मीटर में थाउजेंड, सॉरी वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर, वन किलोमीटर में थाउजेंड मीटर, वन किलोग्राम में थाउजेंड ग्राम और वन लीटर में थाउजेंड मिलीलीटर होते हैं, जो कि हमारी एक्सरसाइज वन पॉइंट टू में हमें ये करने हैं, तो हमें ये पता होने चाहिए। उसके बाद एक्सरसाइज 1.3 है जिसके अंदर हमें एस्टिमेट निकाल निकालने के लिए बोला गया है, तो कुछ जनरल रूल से बोला गया है और कुछ उसके रूल्स हैं जिसके हिसाब से हमें वो एस्टिमेट्स निकालने हैं। तो एस्टिमेट निकालना क्या होता है, राउंड ऑफ क्या होता है, नियरेस्ट नंबर्स ये सब क्या होते हैं। देखो जैसे हम एक नंबर लिख लेते हैं 43, ठीक है। अब ये जो है इसमें दो डिजिट दे रखी हैं, थ्री और फोर, हमने दो डिजिट ले ली जिससे एक नंबर बन गया 43। अब थ्री क्या है हमारा वंस की प्लेस पे और फोर हमारा कौन सी प्लेस पे है, टेंस की प्लेस पे। अगर हमें ये बोला जाए कि नियरेस्ट टेंस लिखिए, यानी कि नंबर 43 का नियरेस्ट टेंस क्या है, तो कैसे पता चलेगा इसका नियरेस्ट टेंस क्या है। जब भी हमें नियरेस्ट टेंस लिखने के लिए बोला जाता है तो हमेशा वंस की प्लेस पे जो नंबर होता है हम उसको देखते हैं। अगर वंस की प्लेस पे वन, टू, थ्री या फोर है ठीक है? तो क्या होता है कि आगे वाले डिजिट में कुछ भी प्लस नहीं होता और थ्री की जगह, यानी कि जो वंस की प्लेस पे है वहाँ पर ज़ीरो हो जाता है। यानी कि वंस की प्लेस पे क्या हो जाएगा? ज़ीरो और आगे वाले डिजिट में कुछ भी प्लस नहीं होगा। तो 43 का नियरेस्ट टेंस क्या हो गया? 40 हो गया। ठीक है, अभी मैं आपको दोबारा समझाती हूँ। इसके बाद जो सेकेंड एग्जाम्पल आपको समझ आ जाएगा। अब मान लीजिए हमारे पास एक नंबर है 47 इसका भी हमें नियरेस्ट टेंस करना है। तो कैसे करेंगे हम? जैसे हमने यहाँ पे वंस की प्लेस पे देखा था, सेम ऐसे भी हम यहाँ पे भी वंस की प्लेस पे देखेंगे। अब यहाँ पे वंस की प्लेस पे है सेवन। अगर वंस की प्लेस पे फाइव होता है, सिक्स, सेवन, एट या नाइन नंबर होता है तो उस केस में क्या होता है, आगे वाले एक नंबर में वन प्लस हो जाता है, यानी कि फोर का क्या बन जाएगा फाइव, और जो वंस की प्लेस पे होता है उसका बन जाता है ज़ीरो, यानी कि ये इसका नियरेस्ट टेंस हो गया। क्लियर? ये याद रखना है कि जब भी हमें नियरेस्ट टेंस करने के लिए बोला जाएगा तो हमने वंस की प्लेस का नंबर देखना है। अगर वंस की प्लेस पे वन टू थ्री फोर है तो आगे कुछ भी प्लस नहीं होगा और वंस का ज़ीरो हो जाएगा। अगर वंस की प्लेस पे five six seven eight nine इनमें से कोई एक नंबर है तो आगे एक नंबर प्लस हो जाएगा और वंस की प्लेस पे ज़ीरो आ जाएगा। ये तो हमारा नियरेस्ट टेंस हो गया। अगर हमें नियरेस्ट हंड्रेड करने के लिए बोला जाता है तो वो हम कैसे करेंगे? नियरेस्ट हंड्रेड करने के लिए अगर हमें बोला जाएगा तो सेम इसी तरीके का मेथड है। अब हम थ्री नंबर ले लेते हैं, थ्री टू वन, ये नंबर हमने ले लिया, थ्री डिजिट ले ली। अब हमें नियरेस्ट हंड्रेड करने के लिए बोला गया तो इट मीन्स हंड्रेड की प्लेस पे क्या है, वन टेंस हंड्रेड, हंड्रेड की प्लेस पे है थ्री। अब इससे पहले वाले डिजिट देखेंगे, यानी कि टेंस को देखेंगे। जब हमें नियरेस्ट टेंस करने के लिए बोला गया था तो हम वंस को देखते थे, अब नियरेस्ट हंड्रेड करने के लिए बोला जाएगा तो हम टेंस को देखेंगे। अगर टेंस की प्लेस पे वन टू थ्री फोर है तो आगे कुछ भी प्लस नहीं होगा, एज इट इज रहेगा और पीछे वाले जीरो हो जाएँगे। ठीक है, ये हो जाए, ये होता है एस्टिमेट। ठीक है, इसको एस्टिमेट कहते हैं, राउंड ऑफ करना, नंबर का राउंड ऑफ करना। ठीक है, अब मान लो यहाँ पे हमें मिलता है, यहाँ पे मिलता है थ्री सिक्स टू। अब हंड्रेड की प्लेस पे थ्री है तो उसके नियर क्या है, टेंस है, टेंस की प्लेस पे क्या है, सिक्स। अगर five six seven eight nine में से कुछ होता है तो आगे वन प्लस हो जाएगा और पीछे वाले जीरो हो जाएँगे। ठीक है, ऐसे ही जो नियरेस्ट थाउजेंड होता है, नियरेस्ट थाउजेंड, अब मान लीजिए मैंने नंबर ले लिया ये, ठीक है, अब थाउजेंड की प्लेस पे क्या है, फोर, तो इसके नियर क्या लिखा हुआ है, हंड्रेड की प्लेस पे सिक्स, तो वही सेम है। अगर five six seven eight nine में से कुछ होता है तो आगे वन प्लस हो जाएगा और पीछे वाले तीनों जीरो हो जाएँगे। ठीक है, ऐसे ही जो है, अगर मैं यहाँ लिख देती हूँ फोर थ्री टू वन, अब यहाँ पे थाउजेंड के प्लेस पे फोर है, लेकिन इसके नियर क्या है? थ्री। अगर वन टू थ्री फोर होगा तो आगे कुछ भी प्लस नहीं होगा, पीछे वाले जीरो हो जाएंगे। तो इस तरीके से हम जो है राउंड ऑफ नंबर करते हैं, इसको बोलते हैं राउंड ऑफ। ठीक है, राउंड ऑफ करना या नियरेस्ट करना या एस्टिमेट निकालना, इन्हीं को बोला जाता है। नियरेस्ट टेंस बोलेंगे तो आप ऐसे करिए, नियरेस्ट हंड्रेड तो इस तरीके से, नियरेस्ट थाउजेंड तो इस तरीके से। लेकिन कई बार क्या होता है, ये भी बोला जाता है कि आप इसको जर्नल रूल से कीजिए, यानी कि आम ऐसे आपको नियरेस्ट करने की जरूरत नहीं है, आपको जर्नल रूल से करना है। अब जर्नल रूल क्या होता है, जब क्वेश्चन में ऐसा लिखा हो तो जर्नल रूल में क्या है कि अगर आपको लिखा हुआ है फोर सेवेंटी टू लिखा हुआ है, ठीक है, तो अब आपने ये देखना है जो इसका जो राउंड ऑफ या एस्टिमेट निकलेगा वो भी हमारा ऐसे ही निकलेगा जैसे ये जीरो जीरो में निकल रहा है ऐसे ही निकलेगा। लेकिन अब हमें इसकी इस तरीके से निकालना है, हमें इसमें ये नहीं बोला कि नियरेस्ट टेंस कीजिए, नियरेस्ट हंड्रेड कीजिए, नियरेस्ट थाउजेंड कीजिए, ऐसा कुछ नहीं बोला। उन्होंने बोला है कि इसका एस्टिमेट निकालना है। तो आप कैसे निकालेंगे? अब आपने ये चीज़ देखनी है कि फोर सेवेंटी टू या तो फोर हंड्रेड होगा या फिर फाइव हंड्रेड होगा, दोनों में से कुछ हो एक ही हो सकता है, क्योंकि इससे पहले फोर हंड्रेड है, इसके बाद फाइव हंड्रेड है, थ्री हंड्रेड, टू हंड्रेड है, सिक्स हंड्रेड तो होगा नहीं। तो हमें देखना है कि four hundred seventy two five hundred के नियर है या फाइव फोर हंड्रेड के नियर है। Four hundred seventy two five hundred के नियर है, तो इसका एस्टिमेट हो जाएगा फाइव हंड्रेड। ठीक है, ऐसे एक नंबर ले लेते हैं सिक्स हंड्रेड थर्टी वन। अब सिक्स हंड्रेड थर्टी वन किसके नियर है, या तो सिक्स हंड्रेड के नियर होगा या सेवन हंड्रेड के। तो six hundred thirty one six hundred के नियर है, तो इसका राउंड ऑफ सिक्स हंड्रेड हो गया। तो ये जर्नल रूल है हमारा एस्टिमेट निकालने का। एक नंबर हम थोड़ा बड़ा ले लेते हैं, जैसे कि हम ले लेते हैं फोर्टी टू थ्री टू, ये ले लिया। अब ये forty two hundred, four thousand two hundred thirty two है, या तो ये फोर थाउजेंड होगा या फिर फाइव थाउजेंड होगा। तो ये फोर्टी टू किसके नियर हो गया, फोर थाउजेंड के, तो इसका नियरेस्ट क्या हो गया, फोर थाउजेंड। ठीक है, तो इस तरीके से भी जो है जर्नल रूल निकाल सकते हैं। जब आपको ये ना बोला जाए कि नियरेस्ट टेंस, नियरेस्ट हंड्रेड या नियरेस्ट थाउजेंड निकालो, तब आप इसको जर्नल रूल से निकाल सकते हैं। लेकिन अगर क्वेश्चन में मेंशन है कि नियरेस्ट टेंस, हंड्रेड और थाउजेंड ही निकालना है, तो आप इस तरीके से निकालिए। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हमने जो तीनों एक्सरसाइज हैं चैप्टर वन की, उसकी तीनों जो बेसिक्स हैं वो हमने इसमें कंप्लीट कर लिए हैं।